आज का जो वीडियो है वो पूरी तरीके से Monkey D Dragon versus world government के लफड़े के बारे में है। आज हम लोग ड्रैगन के बारे में बात करेंगे, ड्रैगन के पावर के बारे में बात करेंगे, प्लस वो आगे जाकर के किस तरीके से वो World Government के खिलाफ क्या क्या प्लान कर सकता है, क्या क्या उनके खिलाफ एक्शन ले सकता है, उस बारे में भी बात करेंगे। अगर तुम मांगा चैप्टर को फॉलो कर रहे हो, लेटेस्ट मांगा चैप्टर पहुंच चुके हो, तो तुम सब एक बात गौर करोगे, World Government अभी के टाइम पे बहुत ज्यादा एक्टिव रही है पिछले 800 सालों के मुकाबले। इससे पहले वो रेड लाइन के ऊपर ही रहा करती थी, जो भी डिसीजन लेना होता था वो वहीं पर रह करके लेती थी, मरीन्स वगैरह सीपी जीरो वगैरह से काम चलवाती थी। लेकिन अब ऐसा हो गया है कि उनको एक्शन में आना पड़ रहा है, इन पांच बुड्ढों को भी अपनी शक्तियां दिखानी पड़ रही है। अब ये जो कुछ भी हुआ है ना, ये One Piece वर्ल्ड के हाल ही के सालों में हुआ है, because world unbalance होता जा रहा है। इससे पहले क्या था, फोर एम्परर्स एक तरफ, World Government एक तरफ, पूरा भाई वर्ल्ड पे बैलेंस बना हुआ था। लेकिन जब से लूफी एंटर किया है ग्रैंड लाइन के अंदर, वो एक एक को कूटते जा रहा है, वो वर्ल्ड के खिलाफ जा रहा है। प्लस अभी जो न्यू एरा स्टार्ट होने जा रहा है काइडो के हारने के बाद, जब Monkey D लूफी जो है योंको बना, उसने ऐसे ऐसे कारनामे करने स्टार्ट किए जो किसी ने सोचे नहीं थे। भाई तुम सोच सकते हो, एक ऐसा आइलैंड जो World Government की टेरिटरी है, वहां पे घुस के उन्हीं की मार रहा है। तो यहाँ पर World Government का एक्शन में आना तो तय था। प्लस अगर तुमने लेटेस्ट चैप्टर पढ़ा है तो वहां पर गौर करना, लास्ट वाले पैनल में जो चीज हुआ है ना भाई, वो चीज मैंने इमेजिन नहीं किया था। सैटन बाकी के चार गोरोसे को समन करता है। इससे क्या हो रहा है कि लूफी वर्सेस फाइव एल्डर्स का सिचुएशन क्रिएट हो रहा है, एंड वहां पर लूफी के अलावा और कोई उस लेवल का स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर मुझे नहीं नजर आता है जो शायद वन बी वन में एक गोरोसे से फाइट कर दे। और देखो यार, सैटन को अभी तक कोई भी डैमेज पहुंचा नहीं है, तो हम कह भी नहीं सकते हैं कि आखिर सैटन को लूफी कैसे हराएगा। वैसे यहाँ पर फाइव एल्डर्स वर्सेस लूफी का जो बैटल चल रहा है, वहां पर अभी तो लूफी का चांस ही नहीं है जीतने का, बिकॉज अभी लूफी उतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं है जितना एक्चुअल जॉय बॉय हुआ करता था 800 साल पहले वाला। हालांकि आगे जाकर के लूफी अपना स्ट्रांग होगा और वो कैसे करके World Government को हराएगा, वो चीज तो हमें देखने में मजा आएगा ही आएगा। बट आज हम लोग बात कर रहे हैं उसके बाप के बारे में, Monkey D Dragon. अगर इसके बारे में तुम जाओ, ये पहले एक मरीन हुआ करता था और तुम सब जानते हो गार्प किस टाइप का जिद्दी बंदा था यार, वो अपने पोतों को मरीन बनाना चाहता था। तो यहाँ पर 100% श्योरिटी ये निकल के आता ही है कि वो अपने बेटे को भी फोर्स किया होगा और उसका बेटा एक मरीन भी रहा था। बट जिस तरीके से World Government के लफड़े चले और World Government जिस टाइप का डिसीजन लेती थी, मरीन जिस टाइप से जस्टिस करती थी, ड्रैगन को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। तो उसने World Government के खिलाफ जाना सही समझा, मरीन वगैरह ये सब छोड़ दिया और वो अब बन चुका है World Government के लिए वर्स्ट क्रिमिनल। थ्योरीज ऐसा कहती हैं कि Monkey D Dragon की अब तक की जिंदा पायरेट्स में सबसे ज्यादा बाउंटीज हो सकती है और ऐसा भी कहा जाता है कि इसकी बाउंटी शायद रॉजर एंड वाइट बियर्ड से भी ज्यादा होगी, बिकॉज ये डायरेक्ट World Government के खिलाफ जाता है। अब थोड़ा हम लोग आगे आते हैं। ड्रैगन आगे जाकर के World Government के खिलाफ लड़ने के लिए रेवोल्यूशनरी आर्मी बनाता है, जिसका सबसे पहला मेंबर होता है इवान को। एंड फिर वो आगे जाकर के धीरे धीरे इसमें बंदे ज्वाइन होते जाते हैं एंड ये एक बहुत बड़ा क्रू टाइप बन जाता है, पर ये कोई पायरेट क्रू जैसा नहीं है। वैसे मैं यहाँ पर रेवोल्यूशनरी आर्मी को पूरा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, इसके मेंबर्स वगैरह वो कितने ज़्यादा स्ट्रांग है, रेवोल्यूशनरी आर्मी कितनी ज़्यादा पावरफुल है उसके बारे में, बिकॉज मैं उसके ऊपर अलग से वीडियो लेकर के आऊँगा जहाँ पर एक एक कैरेक्टर के बारे में बात करूंगा। अभी मैं फिलहाल ड्रैगन एंड वर्ल्ड गवर्नमेंट के बारे में ही बात करूंगा। यहाँ पर देखो, ड्रैगन वर्ल्ड गवर्नमेंट के खिलाफ स्टार्टिंग में क्यों गया था ये बात तो हम सबको पता है, उसको वहां का जस्टिस पसंद नहीं आया था, प्लस वर्ल्ड गवर्नमेंट की हरकतें नहीं पसंद आई थी। लेकिन अब ऐसा सिचुएशन बन गया ना भाई, ये बंदा बदला डिजर्व करता है। नहीं समझ में आया ना? चलो मैं तुमको एक एग्जांपल देके बताता हूँ। ड्रैगन का कनेक्शन पहले डॉक्टर क्लोवर के साथ भी हुआ करता था, जिसे वर्ल्ड गवर्नमेंट ने टपका दिया, एंड डॉक्टर क्लोवर के वजह से ही doctor Vegapunk and Monkey D Dragon मिल पाए थे। याद है साका सबसे पहले फोन करके किसको बताता है कि वो मरने वाला है? Monkey D Dragon को। और ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, इससे तुम समझ सकते हो doctor Vegapunk and Monkey D Dragon कितने ज़्यादा करीब है। और अभी करंटली जो मांगा चैप्टर में चला है ना, जिस तरीके से डॉक्टर वेगापंक को भारी डैमेज पहुंचा है, जिस तरीके से डॉक्टर वेगापंक का हालत खराब है, बहुत कम चांस है कि डॉक्टर वेगापंक बच पाएगा। पर वो बचता है कि नहीं, ये चीज़ मैं देखना चाहूँगा। यहाँ पर देखो डॉक्टर क्लोवर के साथ कांड हुआ, फिर डॉक्टर वेगापंक के साथ, इन सब चीज़ों से भी तो ड्रैगन बहुत ज़्यादा गुस्से में होगा एंड ये सब का बदला तो ड्रैगन लेना ही चाहिए। इसके बाद उसके बेटे के ऊपर भी प्रॉब्लम्स आए हैं, लाइक फाइव एल्डर्स अब लूफी के खिलाफ डायरेक्ट जा रहे हैं एंड यहाँ पर लूफी भी डेंजर में है, तो क्या उसका बाप बचाने आएगा वो देखना पड़ेगा। बट हाँ, लूफी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, वो बच के जैसे तैसे करके निकल जाएगा। ऊपर से वो मेन कैरेक्टर है तो प्लॉट हमेशा उसके साथ चलता है, प्लॉट आर्मर जिंदाबाद। तो इस वजह से लूफी पे नहीं आते हैं, उसको थोड़ा साइड कर दो। अभी हम लोग आते हैं कुमा एंड गिनी के तरफ। देखो अगर तुमको नहीं पता तो बता दूं, ये दोनों कैरेक्टर ड्रैगन के बहुत ज्यादा करीबी मेंबर्स हैं। गिनी ड्रैगन को अपना बड़ा भाई जैसे मानती है एंड कुमा एंड ड्रैगन बहुत अच्छे जिगरी दोस्त जैसे हैं। अब कुमा का भी हालत ऐसा है, ये सब वर्ल्ड गवर्नमेंट जिम्मेदार है। कुमा जिंदा है कि मर गया इसके बारे में भी हमें कोई आइडिया नहीं है। दूसरी चीज जो गिनी है उसके साथ जो डार्क चीजें हुई थी, याद करने से भी बहुत गुस्सा आता था, इसका Revenge भी ड्रैगन को लेना बाकी है। एक तरह से तुम कह सकते हो कि वर्ल्ड गवर्नमेंट ने ड्रैगन के खिलाफ हद से ज्यादा बुरी चीजें की हैं। भाई कसम से यार, अगर ड्रैगन के जगह यहाँ पे लूफी होता ना, वो अब तक कुछ ना कुछ बहुत बड़ा कांड कर चुका रहता, बिकॉज उसके क्रू मेंबर को कोई ऐसा करने की भाई तुम सोच भी नहीं सकते हो। जब तक लूफी खड़ा है ना, कोई छूने की भी हिम्मत नहीं कर सकता। अब देखो इसके पीछे का रीजन भी सिंपल है, ड्रैगन सोच समझ के चलने वाला बंदा है, वहीं जो अपना लूफी है वो दिमाग को साइड पे रखता है, वो सीधा कूटने वाला बंदा है। उसकी हरकतें उसके दादाजी जैसी हैं, जैसे वो बुढ़ा भाई आओ देखता ना ताओ, सीधा जाके कूटो, वो उस टाइप का बंदा है। लेकिन जो ड्रैगन है उसकी पर्सनैलिटी थोड़ा अलग है, वो सोच समझ के डिसीजन लेता है, भले ही वो हद लेवल स्ट्रांग है। हालांकि अगर तुम मुझसे पूछो ड्रैगन कितना ज़्यादा स्ट्रांग होगा, तो मुझे लगता है कि ड्रैगन आराम से एक गोरोसे लेवल तो है ही।
प्लस उसको भी हाकी का एक नया वेरिएशन आता होगा। भाई उसका बाप इतना ज्यादा स्ट्रांग है, उसका बेटा उतना ज्यादा स्ट्रांग है, तो ये बंदा तो स्ट्रांग होना ही चाहिए। ऊपर से ये बंदा अभी बूढ़ा नहीं हुआ है गार्प की तरह, और ना ही लूफी की तरह पूरा जवान है। इस बंदे को अपने पावर को कंट्रोल करना बहुत अच्छे से आता होगा। प्लस जब भी ड्रैगन हमें दिखाया गया है हमेशा उसके इर्द गिर्द हवाएं चलती दिखाई गई है, तो क्या इसके पास विंड वाली पावर है जो कि थ्योरीज में कहा जाता है? भाई ये वाली पावर अगर दिख गया ना एक अल्टीमेट रूप में, मजा आ जाएगा। साथ ही साथ अगर तुम सैबो को देखो, जब सैबो नया नया आया था, जब वो डेविल फ्रूट यूजर नहीं बना था, वो ड्रैगन के किसी हाकी टाइप कोट करके क्लॉ टेक्निक को यूज करके भाई जिस तरीके से डिस्ट्रक्शन मचा रहा था, ये वाली टेक्निक 100% ड्रैगन ने सिखाई है। इस टाइप का हाकी यूज करते हुए आज तक जितने भी One piece में कैरेक्टर्स दिखाए गए हैं तुम किसी को नहीं देखोगे। जितना भी हाकी मोमेंट आया ये वाला टेक्निक तो भाई यूज ही नहीं हुआ है, सिर्फ सैबो करता है। तो यहाँ पर यार ड्रैगन को तो ये वाली टेक्निक आती ही होगी, एंड ड्रैगन इस चीज को किस लेवल पे यूज कर पाता होगा ये अभी एक मिस्ट्री है। प्लस Monkey D Dragon भी उन चुनिंदा लोगों में से एक है जिसके पास सुप्रीम किंग हाकी है। तो तुम सोच लो ये बंदा किस हद लेवल तक पावर के मामले में जा सकता है। और ओडा सेंसे अब तक हमें ये कैरेक्टर छिपाते आए हैं। यहाँ पर एक सवाल की तरफ चलते हैं, क्या ड्रैगन लूफी को बचाने आएगा? क्या वो अपने बेटे को बचाने के लिए World Government से जाके डायरेक्ट फेस टू फेस भिड़ जाएगा? ये एक इंटरेस्टिंग सवाल है जिसका जवाब मैं देना चाहूंगा। देखो वो जा सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं जा सकता, लेकिन यहाँ पर एक और बात भी है कि वो जाएगा कैसे। बिकॉज अगर तुमको One Piece वर्ल्ड नहीं समझ में आता ना, तो तुम जाकर के मेरा पहले ये वाला वीडियो देखो, यहाँ पर तुमको समझना पड़ेगा One Piece वर्ल्ड क्या है एंड लूफी का लोकेशन अभी कहाँ पर है एंड ड्रैगन का लोकेशन कहाँ पर है। इसलिए अगर तुमने मेरा ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन एंड comment बॉक्स में लिंक के साथ दे दूंगा, तो जाकर के ये वाला वीडियो देख के समझ लेना। उसके बाद ये वाला सीन समझ में आ सकता है। और अगर तुमको One Piece वर्ल्ड अच्छे से समझ में आता है तो यहाँ पर देखो One Piece वर्ल्ड के दो हिस्से हैं। यहाँ को One Piece वर्ल्ड पूरा अर्थ की तरह है, लेकिन ये अर्थ से बड़ा है एंड इसके बीच में जो एक लाइन है बहुत बड़ी यार दीवार टाइप है, उसे कहा गया रेड लाइन बिकॉज वो लाल रंग का है। और इस वर्ल्ड के इस साइड के हिस्से को कहा जाता है पैराडाइज एंड दूसरे साइड को कहा जाता है न्यू वर्ल्ड। न्यू वर्ल्ड में फोर एम्पायर्स का राज चलता है एंड पैराडाइज में पूरी तरह से कंप्लीटली World Government या मरीन का राज चलता है। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है, लूफी एंड ड्रैगन का लोकेशन अलग अलग जगह पे है। लूफी अभी न्यू वर्ल्ड में है, ड्रैगन अभी कामाबाका किंगडम में है और वो वाला जो जगह है ना पैराडाइज के हिस्से में आती है। तो यहाँ पर तुम ये समझो Monkey D Dragon को वहां से रेड लाइन क्रॉस करके उस दूर तक जाना पड़ेगा और ये पलक झपकने वाला काम नहीं है भाई। कोमा तक टेलीपोर्ट होकर डायरेक्ट नहीं जा पाया था, वो पहले वहां से टेलीपोर्ट होकर रेड लाइन पे गया था, रेड लाइन के ऊपर चढ़ा था और उसके बाद वहां से टेलीपोर्ट होकर वहां पे गया था। तो यहाँ पर सोचने वाली सबसे बड़ी बात यह है Monkey D dragon वहां पे पहुंचेगा कैसे और वो उनको बचाएगा कैसे? और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ड्रैगन वहां पे आ नहीं सकता। ड्रैगन के पास अगर कोई मिस्टीरियस पावर है जो कि एक नेक्स्ट लेवल बीइंग वाला पावर है जो अभी तक हमें इंट्रोड्यूस ही नहीं किया गया, उसके डेविल फ्रूट पावर कोई खास शक्ति देता होगा जिससे वो कहीं पर भी आ जा सकता है, तो अलग बात है। पर फिलहाल के टाइम पे ये वाली चीज तो कर पाना बहुत मुश्किल लगता है। वैसे तुम सबका क्या मानना है मुझे इस बारे में comment बॉक्स में बताना मत भूलना। प्लस देखो ये वाला वीडियो ना आधा अधूरा है बिकॉज मैंने यहाँ पर रेवोल्यूशनरी आर्मी को एक्सप्लेन नहीं किया है। रेवोल्यूशनरी आर्मी के ऊपर मैं वीडियो बना करके अलग से आगे के बारे में बताऊंगा जो चीज मैं कहना चाहता हूं, तो उस वीडियो का वेट करना जिससे ये वाला वीडियो थोड़ा कंप्लीट टाइप का लग सके। आ, मैं एक वीडियो में दोनों को बता करके ये वाली वीडियो यार एक हफ्ता लग जाती बनाने में, आधा घंटा पार हो जाता, इस वजह से मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। यार तुम सबका क्या मानना है इसको ले करके मुझे comment बॉक्स में राय दो। और हाँ, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक मारो, चैनल पे नया आए इस चैनल को सब्सक्राइब मारो, और हाँ यार बेल आइकन भी ऑन कर देना जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं ऐसी वीडियोस बनाता रहूंगा।